जय हिंद पूर्व फौजी भाइयों, यहाँ पर बहुत सारी न्यूज़ आपके लिए निकल के आई है, चाहे आप सर्विंग हो, रिटायर्ड हो। यहाँ पर आज आपको पता है 29 तारीख 29 मार्च है और आज की करंट न्यूज़ मैं आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक लेटर जो है 15 मार्च का काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है और इसमें जो है देखा जाए तो यहाँ पर जो है सैनिक वेलफेयर डिपार्टमेंट के द्वारा इस लेटर को जारी किया गया है। इस लेटर के अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है, कब कब का यहाँ पर डेट है, कुछ कट ऑफ डेट्स वगैरह जारी हुए हैं, वो मैं आपको बताऊंगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा वो। और भी यहाँ पर जो न्यूज़ है, जैसे कि यहाँ पर पैन को आधार कार्ड से लिंक करने की डेट को बढ़ा दिया गया है और यहाँ पर पेनल्टी एक हज़ार रुपया फिर भी लगेगा, इसके ऊपर भी न्यूज़ यहाँ पर है। 28 मार्च का लेटर भी हमारे पास प्राप्त हुआ है। और कुछ यहाँ पर जो हमारे डिफेंस पेंशनर्स हैं उसमें से जो ऑफिसर है, जैसा कि आपको पता ऑफिसर्स जो है यहाँ पर आ, वो जो है यहाँ पर बहुत सारा डिसेबिलिटी पेंशन उठा रहे हैं और कुछ आपने केस भी देखा होगा कि बहुत सारे जो है फेक डॉक्यूमेंट भी देते हैं, तो इसके ऊपर क्या कार्रवाई होने वाली वो भी हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल में एक छोटी घंटी होगी उसे भी दबा लीजिए ताकि आने वाले समय में आपको OROP एरियर वेलफेयर की तमाम न्यूज़ मिलते रहे। तो खबरों में क्या है कुछ खास वो हम जानेंगे, क्योंकि ये जो लेटर है देखिए डिफेंस मिनिस्ट्री केंद्रीय सैनिक बोर्ड यानी के एस बी के द्वारा जारी किया गया है। कट ऑफ डेट साफ-साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। इसमें यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर किस किस के लिए क्या-क्या समय है। अगर आप पेन्यूरी इनिशियल, अ, अगर आप क्लेम करना चाहते हैं तो 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 तक कर सकते हैं। दूसरा चीज़ यहाँ पर है रिन्यूअल ऑफ पेन्यूरी, अगर आप रिन्यूअल कराएंगे तो एक, एक दिसंबर से लेकर के 31 मार्च 2024 तक इसकी डेट रहेगी। लेकिन यहाँ पर अगर आप एजुकेशन का पैसा क्लेम लेना चाहते हैं अपने बच्चों का, तो यहाँ पर 1 से लेकर के यहाँ पर नौवां या फिर या ग्यारहवां क्लास तक के जो बच्चे हैं उनके लिए 30 अक्टूबर 2023 है। 10वीं और 12वीं कक्षा के बच्चों के लिए 31 अक्टूबर 2023 रहेगी और अंडर ग्रेजुएशन क्लासेस में 30 नवंबर 2023 तक आप इसके लिए क्लेम जो है कर सकते हैं केंद्रीय सैनिक बोर्ड के अंतर्गत। और साथ ही में अगर आप यहाँ पर रिन्यूअल लेना चाहते हैं 100% डिसेबल्ड चाइल्ड या फिर ऑर्फेन का, तो यहाँ पर जो है एक, एक दिसंबर 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 का समय यहाँ पर दिया गया है। बाकी में एक सौ अस्सी अस्सी, अ, दिन का जो है समय आपको मिल जाता है। इसके अलावा 28 मार्च की ये बड़ी रिपोर्ट निकल के आई है जिसमें जो कैग ने बिल्कुल सीधा सवाल मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और आर्मी से पूछा कि क्यों यहाँ पर जो है कंपनसेशन जो है हायर नंबर मिल रहा है डिसेबिलिटी पेंशन के तौर पर, इसकी पूरी स्क्रूटनी की जाएगी, पूरा जांच किया जाएगा और बहुत सारे लोग जो फेक डॉक्यूमेंट बना करके क्लेम अगर ले रहे होंगे तो उनको यहाँ पर आगे हो सकता है कि वो फंस भी सकते हैं। तो ये भी बहुत बड़ी बात निकल के आई है। तो देखते हैं आने वाले समय में कब यहाँ पर, अ, कार्रवाई होती है या फिर क्या होता है। इसके अलावा 30 जून तक आप अपना पैन आधार को लिंक कर सकते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसी टाइप के और भी अपडेट के लिए चैनल से जुड़ जाएं। जय हिंद, जय भारत।